Greeting to all of you students, आज हम बात करने वाले हैं बीए फर्स्ट ईयर की लिटरेचर की बुक में पेपर सेकंड का एक एसे a disappointed man, जो कि robert lynd द्वारा लिखा गया है। मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा, हो सकता है मेरी इस वीडियो में आपको थोड़ा शोर सुनाई दे, माफ़ करना, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ अच्छी वीडियो बनाने की। तो robert lynd द्वारा लिखित ये a disappointed man एसे आज हम इसकी प्रॉपर हिंदी जानेंगे। तो ये वीडियो सिर्फ आपको सुनने के लिए है, ना कि कुछ देखने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं इस एसे की हिंदी। रॉबर्ट robert lynd एक अंधे व्यक्ति की कल्पना करता है। robert lynd जो है लेखक, वो एक अंधे व्यक्ति के बारे में बात करते हैं जो अद्भुत ऑपरेशन द्वारा अपनी आँखों की ज्योति प्राप्त कर दूसरे दिन मानवों को देखकर चौंक जाता है जो कि उसकी कल्पना के अनुरूप नहीं थे। तो लेखक एक अंधे व्यक्ति के बारे में बात करता है, एक अंधा व्यक्ति जिसकी आंखें, आंखों का ऑपरेशन होता है और उसकी आंखें सही हो जाती हैं। इसको लेकर अंधा व्यक्ति अपने मन में, जब अंधा था वो कल्पना करता है कि आदमी ऐसे होंगे, वैसे होंगे, अच्छे होंगे, बुरे होंगे। तो जैसी वो अपने मन में कल्पना करता है, जैसे ही उसके ऑपरेशन से आंखें ठीक होती हैं, तो वो जब लोगों को देखता है तो एकदम चौंक जाता है कि जो उसने कल्पना की, जो उसने सोचा, वैसे लोग यहाँ पे नहीं हैं, मतलब उसकी सोच से बहुत अलग लोग यहाँ पे हैं। तो इस बात को देखकर वो तुरंत चौंक जाता है। कौन? वह अंधा व्यक्ति जिसकी आंखें ठीक होती हैं। वह इतना निराश होता है, वह बहुत ही दुखी होता है। वह सोचता है कि अंधे होने पर वह अधिक प्रसन्न था। तो जो अंधा व्यक्ति था वह सोचता है, दुखी हो जाता है, सोचता है कि अगर मैं अंधा था तब भी बहुत सुखी था, तभी अच्छा सुखी था, तभी मुझे कोई दुख नहीं था, मैं बहुत ही प्रसन्न था। मानव उसकी कल्पना से भिन्न थे। तो वो सोचता है कि मैंने जो सोचा था अपने मन में अंधे होने पर कि मानव ऐसे होंगे वैसे होंगे, लेकिन उससे भी अलग भिन्न प्रकार के यहाँ पे मानव लोग हैं। उसको मोटर कार से लेकर नाक के फूल तक कल्पना था, आ, कल्पना के अनुसार सुंदर ना लगे। तो उसने जितनी कल्पना अपने मन में की थी तो वो कल्पना सारी की सारी उसकी बेकार गई। उसकी तरह उसको कोई भी व्यक्ति, कोई भी पुष्प, कुछ भी चीज़ नहीं लगी कि जैसी उसने कल्पना की वैसी हो। अतः वह निराश व हताश हो जाता है, हो गया। तो निराश का मतलब होता है दुखी और हताश का मतलब होता है बिल्कुल हृदय टूट गया उसका कि अब इसका कुछ हो नहीं सकता। तो ज़्यादा हताश, ज़्यादा सैडनेस हो जाना, उसी को हताश बोलते हैं। तो वो हताश हो गया, ज़्यादा निराश हो गया। यही स्थिति कभी-कभी हमारे साथ भी आती है। यानी कि अब बात करते हैं हम लोगों की, जैसे आप हमारी वीडियो देख रहे हो और सुन रहे हो, तो हम सब लोगों की लेखक बात करता है कि ऐसी स्थिति सेम हमारे जीवन में भी आती है। जब हम भ्रमित हो जाते हैं, यानी कि जब हमें डर लगने लगता है, एक चीज़ जो कि नकली है और असली दिखने लगती है, जब हमें भ्रम पैदा हो जाता है, हम वस्तुओं और मानवों को अपनी कल्पना के अनुरूप नहीं पाते हैं। तो हम जो वस्तुएं होती हैं उनको जैसा हम सोचते हैं वैसी नहीं मिल पाती हैं, आदमी व्यक्ति जो होते हैं उनको जैसा सोचते हैं वैसा नहीं मिल पाता है। जैसे कि एक पुतला अगर हमारे सामने है, हमने उसको देखा तो दूर से तो लग रहा है असली, लेकिन जब पास में जाके देखा तो वो है नकली। ऐसी कोई वस्तु जो दूर से लग रही है सांप, लेकिन पास में जाके देखा तो रस्सी पड़ी है। तो इस प्रकार जो है हमें भ्रम हो जाता है। ये सब कुछ हमारी ज़िंदगी में भी होता है, तो जो हमारी कल्पना से विपरीत होता है। उसके बाद निबंधकार लिड याद करता है कि जब उसने प्रथम बार सिंह, ऊंट और हाथी को देखा, वह भी उन्हें देख निराश हो गया था। तो निबंधकार लिड कहते हैं कि उस बार वो भी याद करते हैं कि जब उन्होंने पहली बार हाथी को देखा, जब उन्होंने पहली बार ऊंट को देखा, जब उन्होंने पहली बार इन चीज़ों को देखा तो वो भी बहुत उदास हो गए थे। उसने इन पशुओं को अपनी कल्पना के अनुरूप नहीं पाया, मतलब उसने जैसा सोचा वो पशु वो जानवर वैसे नहीं थे। शेर, हाथी और ऊंट उसकी कल्पना से बहुत छोटे मिले। तो उसने सोचा कि शेर, हाथी और ऊंट बहुत बड़े होंगे, लेकिन जो उसने सोचा वो सब गलत निकला और वो उसकी कल्पना से छोटे पाए या निकले। ठीक है, बच्चे उन जीवों के आकार की जिनको नहीं देखा है बहुत बड़ा चढ़ाकर कल्पना करते हैं। तो जो बच्चे होते हैं ना, छोटे बच्चे जिन्होंने कभी हाथी नहीं देखा है या कभी शेर नहीं देखा है, तो जब उनसे कहा जाए बेटा शेर आ जाएगा, हाथी आ जाएगा, तो वो सोचते हैं अपने मन में कि वो बहुत ही बड़ा होगा। मतलब एक कल्पना जितनी करते हैं वो कल्पना बहुत बड़ी होती है, हाथी से भी दुगनी बड़ी की कल्पना करते हैं कि वो जानवर कितना बड़ा होगा, बहुत बड़ा या बहुत खतरनाक होगा। तो छोटे बच्चे इस प्रकार की कल्पना अपने मन में करते हैं। निबंधकार के अनुसार कि जब उसने लंदन शहर को प्रथम बार देखा, निबंधकार लिड जो होते हैं, यानी कि जो robert lynd हैं, जब उन्होंने पहली बार लंदन को देखा वह निराश हुआ था। तो लंदन को देखने के बाद वह निराश हो गया। लंदन एक शहर है, ठीक है, तो लंदन की इमारतें बहुत बड़ी ना थीं। तो वह घर पे जब रहता था वो, तो उसने सोचा लंदन की इमारतें या लंदन में जो मकान है वो कितने कितने बड़े होंगे, लेकिन जैसा उसने सोचा वैसे नहीं थे। जब वह वहाँ गया तो उसने देखा कि उसकी सोच से भी छोटे मकान वहाँ पे हैं, सोच से भी छोटे घर वहाँ पे बने हुए हैं। बाकी गम के महल को देखकर वह बहुत निराश हुआ। बकिंघम के महल को देखकर, क्योंकि यह वास्तव में महल की तरह न था। बाकीगम एक महल था लंदन में, तो वो महल उस तरह नहीं था जिस तरह मतलब लेखक ने अपने मन में सोचा था। तो क्योंकि वह वास्तव में एक महल की तरह नहीं था। महल अन्य इमारतों की उपेक्षा अपेक्षा अधिक आश्चर्यजनक होता है। यानी कि सच बात है कि जो महल होते हैं वो गांव के या फिर शहर के मकानों से बहुत अलग तरीके के होते हैं। यह गिरजे की अपेक्षा बड़ा होता है। देखो गिरजे की अपेक्षा बड़ा होता है, गिरजे का मतलब होता है इस शब्द महल एक साधारण यानी कि असाधारण व रोमांटिक है। तो गिरजे का मतलब होता है जो महल या गांव होते हैं तो उनमें जो मकान बने हुए थे, शहरों में जो मकान बने हुए थे, उनसे भी अलग तरीके का जो मतलब महल है वो होना चाहिए था। तो वो एक रोमांटिक भी होता है महल और असाधारण भी होता है, मतलब सरल ना होता है बल्कि बहुत कठिन होता है। बाकीगम महल इस प्रकार बकीगम महल इस प्रकार आ, महल न था, तो इस प्रकार का वो महल नहीं था बिल्कुल भी। तो अतः इसको देखकर निबंधकार निराश हो गया था। तो जब निबंधकार ने इसको देखा, महल को देखा, तब भी वह उदास सा हो गया था, निराश हो गया था। निबंधकार आगे कहता है कि एक आदर्श घोड़े की तस्वीर वास्तविक घोड़े से बिल्कुल भिन्न है। जिस आदमी ने पहले कभी घोड़ा नहीं देखा है वह प्रथम बार उसे देखकर बहुत कुछ आशा करता है। यानी कि निबंधकार आगे कहता है कि एक आदर्श घोड़े की तस्वीर वास्तविक घोड़े से बिल्कुल भिन्न होती है। देखिए, एक तस्वीर में हम जिस चीज़ को देखते हैं और हकीकत में उसको देखते हैं तो दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। जी हाँ, बहुत बड़ा फ़र्क होता है। तो लेखक यही कहना चाह रहे हैं कि जब हम किसी चीज़ को प्रथम बार देखते हैं तो उसकी तस्वीर में और उसमें बहुत बड़ा अंतर होता है। युद्ध के काम आने वाले घोड़े वास्तव में उतने ही सुंदर हैं जितने उनकी आधुनिक समय के जिन कसे घोड़े, यानी कि जिन कसे घोड़े। तो आज जो युद्ध वाले घोड़े होते हैं वो युद्ध वाले घोड़े बिल्कुल सेम प्रकार के होते हैं, बहुत ही वास्तविक होते हैं और बहुत ही सुंदर होते हैं जितना कि उनकी कल्पना की जाती है। तो सच में जितनी हम कल्पना करते हैं उतने ही अच्छे होते हैं। कौन से? जो रेस वाले घोड़े होते हैं, ठीक है, तो उनकी बात कर रहे हैं। उसके बाद वीर योद्धा भी प्रथम बार घोड़े को देखकर निराश होते हैं। तो वीर योद्धा प्रथम बार जब घोड़े को देखते हैं तो वो भी एकदम निराश हो जाते हैं, लेकिन उनकी इच्छा अनुसार घोड़े वो सही होते हैं। अक्सर बड़ी आशाएं हमें दुख देते हुए बड़ी निराशाओं में बदल जाती हैं। तो जो हम बड़ी बड़ी आशाएं रखते हैं, बड़ी बड़ी बातें सोचते हैं या बड़े बड़े मतलब कर्म रखते हैं, ठीक है, तो होप जो रखते हैं हम बड़ी, उस होप में वह भी हमारी बड़ी होप दुख में बदल जाती है, निराशा देती है हमें। जैसे हम सोचें कि हम बहुत बड़े आदमी बन जाएं, प्राइम मिनिस्टर बन जाएं, तो सोचना तो सही है लेकिन करना बहुत कठिन है। तो हो सकता है अगर हम पथ पर नहीं चल पाए तो हम वहीं पे जो अपनी आशा को तोड़ दें और वो दुख में बदल जाए, तो ऐसा हमें दुख हो जाता है। हम निराश से, ये हमारी बात हो रही है ना कि एक अंधे व्यक्ति की बात हो रही है, ठीक है। हम निराशा से तभी छुटकारा पा सकते हैं जब हम किसी बात से अत्यधिक आशा ना करें। यानी कि जो निराशा है, जो दुख है, उससे जब भी हम छुटकारा पा सकते हैं जब हम किसी बात को ज़्यादा जो है अपने मन में बसा कर ना रखें, ज़्यादा उसकी आशा ना करें कि यही हमारे काम आने वाली, ऐसा कुछ हम ना सोचें, ठीक है। अक्सर हम किसी पुस्तक के पढ़ने के आनंद से विहीन हो जाते हैं। मतलब अक्सर जब हम कोई पुस्तक पढ़ते हैं मन से तो उसमें विलीन हो जाते हैं, उसकी ही बारे सोच, उसके बारे में सोचने लगते हैं। जब हम पहले से ही उसे सर्वश्रेष्ठ मान लेते हैं, लेखक कहता है कि वह बुरी फिल्मों की अपेक्षा अच्छी फिल्मों को देखकर अधिक निराश हुआ है, क्योंकि अच्छी फिल्में बहुत कम होती हैं। तो लेखक कहता है कि जब हम उसे सर्वश्रेष्ठ मान लेते हैं किताब को, तो कहता है कि हम अच्छी फिल्में देखकर, आ, एक आध अच्छी फिल्में देख लें तो आज भी उदास होते हैं, क्योंकि अच्छी फिल्में ज़्यादातर बनती भी नहीं है या अच्छी चीज़ हमारे जीवन में ज़्यादातर होती भी नहीं है। तो ये सोचकर मुझे उदासी उदासी महसूस होती है, लेखक उदास होता है। ठीक है, बुरी फिल्म हमें कोई आशा नहीं रखते रखते हैं, उसकी अच्छी एक्टिंग को देखकर हम अधिक प्रसन्न होते हैं। देखिए, बुरी फिल्म से हमें आ, बुरी फिल्म से हम कोई आशा नहीं रखते हैं, यानी कि बुरी फिल्म हमारे लिए कोई होप नहीं है, बल्कि उसमें जो स्टंट किए जाते हैं, उसमें जो एक्टिंग की जाती है, वो एक्टिंग अधिक प्रसन्न होती है, वो एक्टिंग हमें प्रसन्नता देती है, वो एक्टिंग हमें खुश कर देती है। बुरी या औसत फिल्में हमें निराश नहीं करती। तो बुरी जो फिल्में होती हैं या औसत के नाम पर जो कुछ सही कुछ बुरी फिल्में होती हैं, वो हमें जो है निराश नहीं करती हैं। तो robert lynd के अनुसार यात्री अपेक्षा करने के दुख तथा अपेक्षित के आनंद को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। तो robert lynd जो होते हैं वो जो यात्रा करने जाते हैं उनके दुख को, उनके सुख को अच्छी तरीके से पहचानते हैं और भांपते भी हैं। अक्सर वाइल्ड अटलांटिक समुद्र में बहुत निराश हो गया था। तो जो जो आस्कर जो आस्कर वाइल्ड अटलांटिक समुद्र में बहुत निराश हो गया था। तो इसका कहने का मतलब है ये एक समुद्र है, इसमें जब घूमने गए थे तो बहुत ही निराश लेखक होते। दूसरे व्यक्ति ताजमहल जैसी प्रसिद्ध इमारतों को देखकर निराश हो जाते हैं। तो और कुछ व्यक्ति भी होते हैं जो ताजमहल जैसी चीज़ों को देखकर निराश हो जाते हैं। मनुष्य प्रसिद्ध और सुंदर स्थानों की झूठी कल्पना कर लेते हैं। तो मनुष्य जो होते हैं वो इमारतों की या महलों की या स्थानों की झूठी कल्पना अपने मन में कर लेते हैं, झूठी बातें सोच लेते हैं। जब वे उन्हें देखकर उनको अपनी कल्पना के अनुरूप नहीं पाते हैं तो बहुत अधिक शिकायत करते हैं। यानी कि जैसे कि हमने सोचा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर जो बनेंगे वो अच्छे होंगे, लेकिन अगर वो प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं, बुरा काम करते हैं या आपके कहने का काम पूरा नहीं कर पाते हैं, तो आप फिर सोचोगे कि अरे यार ये तो बुरे निकले। तो मतलब आपने जो कल्पना की थी उनके बारे में वो सही नहीं थी, मतलब वो कल्पना जो है वो गलत निकली। ठीक है, तो आप निराश हो जाते हो। ठीक, और अत्यधिक शिकायत भी करते हो कि तुम ऐसे हो या वैसे हो। फिर वे केवल इसलिए निराश होते हैं कि उन्होंने इसकी सुंदरता के बारे में इसको देखने से पहले ही सुर आ, सुन रखा था। आ, वो केवल इसलिए मतलब नाराज़ नहीं होते हैं बल्कि उदास होते हैं कि हमने इनकी सुंदरता को पहले से ही देख रखा था और उसको देखने पर वैसा नहीं पाया जैसा हमने उनको सोचा था। ठीक है, यदि वे किसी अज्ञात स्थान को आते तो वे उससे प्रभावित होते, यानी कि वह अगर किसी ऐसे स्थान पर जाते जहाँ वे जानते भी नहीं हैं वो प्रसन्न होते। लिड कहते हैं कि उन्हें कैलोविले को पहले से उसकी बदनामी सुनकर प्रथम बार देखा तो उसे यह स्थान बहुत सुंदर लगा था। यानी कि क्लोवले एक जो है निबंधकार थे या कोई थे जिनको देखा निबंधकार ने पहली बार उनकी बेइज्जती देखी थी तो उनको भी बहुत निराशा हुई और वो बहुत सुंदर लगा, मतलब वो सुंदर भी थी एक प्रकार से, लेकिन जब उसकी उदास की जब उसके पास मतलब बदनामी देखी तो अत्यधिक दुख हुआ। उसने रोम की अत्यधिक प्रशंसा सुनकर उसे देखा तो वह उसे देख निराश हो गया। एक रोम व्यक्ति थे, उस उनकी प्रसन्नता की लोगों ने तो सुना और उसके बाद जब उनको देखा तो वह बहुत ही उदास हो गए। robert lynd आगे कहते हैं कि अंधा व्यक्ति अपनी आँखें आँखों की दृष्टि पाकर निराश नहीं होगा यदि वह पहले से ही उसकी सुंदरता की कल्पना ना करे। तो उनका कहने का मतलब है जो अंधा व्यक्ति होता है अगर वो पहले से किसी बात की कल्पना ना करे तो वह उदास नहीं होगा। उसको वह वस्तु वह वस्तु असुंदर सोचनी चाहिए थी, तब उस वस्तु को सुंदर पाकर वह प्रसन्न होता है। यानी कि जब हम किसी वस्तु के बारे में सोचें तो हमें ऐसी सोचनी चाहिए जैसे कि वो असुंदर है, यानी कि बेकार वस्तु है। तो जब हम उसको अच्छा देखेंगे तो हम बहुत खुश हो जाएंगे। हो सकता है कि आंखों की दृष्टि मिलने पर अंधा व्यक्ति मानव को देखकर सही रूप में निराश हुआ हो। यानी कि अच्छा व्यक्ति जो कि मानव को अच्छे रूप में देखकर सही निराश हुआ होगा, उसे संसार उसकी कल्पना के अनुरूप सुंदर ना लगा हो। हो सकता है उसको कल्पना के उसकी कल्पना के अनुसार संसार सही नहीं लगा हो। यदि वह पहले से कल्पना ना करता तो उसे यह संसार अच्छा नहीं लगता। अगर वो पहले से इस बात के मामले में कल्पना नहीं करता तो यह संसार उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। वास्तविकता यह है कि जो वस्तु या स्थान किसी को पसंद आते हैं दूसरों को वे अच्छे ना लगें, वे उनको देखकर निराश हो जा हो सकते हैं। वस्तुएं जो दूसरों को सुंदर प्रतीत होती हैं आवश्यक नहीं कि वे हमें भी सुंदर प्रतीत हैं, इसके विपरीत वे हमें निराश भी कर सकती हैं। तो टोटल इस पाठ में कहने का मतलब है लेखक का कि जो वस्तुएं हम देखते हैं शायद तुम्हारे लिए अच्छी होंगी लेकिन हमारे लिए अच्छी नहीं होती, यानी कि हर किसी के लिए हर वस्तु अच्छी नहीं होती है। टोटल कहने का मतलब ये है अगर हम किसी वस्तु के बारे में बुरा सोचेंगे तो अगर हम उसको देखेंगे और वो वस्तु अच्छी निकली तो हम खुश होंगे। अगर उस वस्तु के बारे में हम अच्छा सोचेंगे और बाद में जब उसको देखेंगे अगर वो बुरी निकली तो हम बहुत निराश हो जाएंगे। तो अच्छाइयाँ और बुराइयाँ, खुशी और दुख हम खुद ही सोच के अनुसार अपने जीवन में लेके आते हैं। ये पूरा ये लेसन हमें सिखाता है। चलिए, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you.